So hello guys, welcome back to the my channel. आपको पता होगा कि मैंने एक वीडियो iirs के ऊपर पहले से बना के रखा हुआ है, जिसमें कि मैंने आपको बताया था कि कैसे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और कैसे आपको क्लासेस अटेंड करने होते हैं। इन सभी का जानकारी मैंने पिछले वीडियो में देखा था और कुछ लोगों ने इनरोलमेंट इनरोल किया हुआ था, जिनका क्लास सत्रह मई से स्टार्ट किया गया था और सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस तक उन लोगों का क्लास चला था और Certificate भी उन लोगों को दिया जाएगा। बट प्रॉब्लम ये था कि क्लासेस जो लिया गया था वो आपका ऑनलाइन क्लास है, यूट्यूब पे लाइव लिया गया था और वहाँ पे अटेंडेंस करने की कोई सुविधा नहीं थी। तो गाइज प्रॉब्लम ये है कि आप अटेंडेंस कैसे बना सकते हो, वहाँ पे Certificate कैसे आप गेन कर सकते हो iirs के द्वारा, जो कि इसरो का एक इंटर्नशिप मैंने बताया था। I hope कि आपने वीडियो को देखा होगा तो आपको क्लियर हो अंदाज़ा होगा। तो गाइज मैं आज आपको उसी के बारे में बताऊंगा, तो वीडियो को अंत तक देख लेना और चैनल पे नए नए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इस वीक का मैंने टारगेट रखा है कि आप कम से कम टू वीक जो ये टू के सब्सक्राइबर आप मेरा पूरा कर दीजिए। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप हंड्रेड परसेंट सिक्योर के साथ अपना अटेंडेंस कैसे आप अटेंड कर सकते हो ई पोर्टल लर्निंग पे। तो सबसे पहले आपको एक वेबसाइट दिया गया था जो आपके ईमेल पे आया होगा, उस ईमेल के लिंक पे क्लिक करके आप सबसे पहले यहाँ पे अपना यूजर आईडी पासवर्ड डाल करके आप लॉगिन कर लेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ से पहले से लॉगिन कर रखा है, तो कुछ इस तरीक़ा से मेरे को इंटरफेस आ रहा है, ठीक है। और ऐसा इंटरफेस आ रहा है ना, तो थोड़ा सा गाइस आप सब्र करना, ये जो है यहाँ पे आपको जो है ना ये थ्री डॉट जो एरो दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे डेस्कटॉप साइट में आपको चले जाना है। जैसे आप डेस्कटॉप साइट में चले जाएगा तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि यहाँ पे जो सेशन आता है ना, live session, notice board, offline offline session और स्टडी मटेरियल अटेंडेंस स्टेटस। तो मैं पहले आपको अटेंडेंस स्टेटस को कैसे डील करना है इसको बताते हैं। तो पहले स्टैंड ये अटेंडेंस स्टेटस पे चला जाता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि टोटल जो यहाँ पे सेशन है वो कितना लिया गया, टोटल अटेंडेंस कितना हुआ है, ठीक है, एलिजिबल फॉर एग्जाम है या नहीं है, ठीक है, इन सभी का यहाँ पे डिटेल्स दे दिया गया। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जीरो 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 है, मतलब यहाँ पे कुछ भी नहीं मैंने अटेंड किया है। और आप देख सकते हो यहाँ पे कि जीरो जीरो करके है, मतलब मैंने अभी अटेंड ही नहीं किया है क्लास। देख सकते हो कि यहाँ पे जो है कोर्स स्टेटस यहाँ पे दिखा देख सकते हो यहाँ पे। और साथ साथ नीचे में आपका एक मेंशन मिल जाएगा कि note attendance for respective courses will not be recorded after the last date of the attendance. देखिए जो लास्ट डेट जो अटेंडेंस का है ना, उससे अगर लास्ट डेट के आप अटेंडेंस करने की कोशिश करते हो तो आपका अटेंडेंस कंसिडर नहीं किया जाएगा। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक भी अभी क्लासेस अटेंड नहीं किया और कोई सा भी मेरा यहाँ पे जो है ये नहीं हुआ है, मतलब जो है यहाँ पे अटेंडेंस मार्क नहीं किया गया है। तो कैसे अटेंडेंस मार्क करना है इसको मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जो यहाँ पे सेशन जो दिख रहा है इस वाले में ऑफलाइन सेशन में आपको चले जाना है। जैसे आप ऑफलाइन सेशन में जाओगे तो यहाँ पे जो वीडियो आपको मिल जाएगा ना, ये वीडियो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़ा मेरा नेट स्लो है तो आप थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा।
जैसे ही आप ऑफलाइन सेशन में आओगे तो यहाँ पे जो भी सेशन आपका लिया गया था लाइव यूट्यूब वाला पे, वो सेशन यहाँ पे अभी ऑलरेडी आ चुका है गाइस। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि सेशन जो लिया गया था वो सबसे पहला जो सेशन सत्रह को लिया गया था, जो जो कि हीना पांडे के थ्रू लिया गया था, ठीक है। और उसके बाद से डॉक्टर पूनम एस तिवारी के थ्रू लिया गया था अट्ठारह को, ठीक है। इसी तरीके से आपका टोटल जो है पाँच सेशन यहाँ पे लिया गया था, ठीक है। तो पाँच सेशन में आपने अभी मैंने दिखाया कि एक भी सेशन का मैंने यहाँ पे क्लास अटेंड नहीं किया है और वो जो है सेशन आपका नहीं किया है तो आपका अटेंडेंस मार्क नहीं हुआ है। तो अटेंडेंस मार्क करने के लिए सिंपल आपको क्या करना है, जी जो है ना आपका ये जो पांच वीडियो दिख रहा है ना, जो भी आप कोर्स इनरोल किएंगे उस वीडियो को आपको प्ले करना है। तो जैसे कि मैं इस वीडियो को प्ले कर दूँ तो इस वीडियो को आप प्ले करिएगा, तो प्ले करने के बाद से इस वीडियो को आपको जो है ना इस वीडियो को पूरा पूरा देख लेना है। क्या करना है आपको, मैं बैक आ जाता हूँ, ठीक है। तो इस वीडियो को आपको पूरा पूरा देख लेना और जैसे आप पूरा वीडियो देख लेते हो तो देखने के बाद से अटेंडेंस ऑटोमेटिक मार्क हो जाता है। एक वीडियो देखेगा तो आपका फर्स्ट अटेंडेंस मार्क हो जाएगा, सेकंड वीडियो देखेगा तो सेकंड अटेंडेंस मार्क हो जाएगा, थर्ड देखोगे थर्ड हो जाएगा, फोर्थ देखोगे फोर्थ हो जाएगा। इसी तरीके से पाँच सेशन है तो पाँचों देख लेना तो आपका ये पूरा पूरा अटेंडेंस मार्क हो जाएगा। तो मैंने अभी जो है ना इस पहले वाले वीडियो को मैंने चला करके छोड़ दिया था, ये तकरीबन डेढ़ घंटा का वीडियो था, तो तकरीबन डेढ़ घंटा मैंने वॉच कर लिया। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि एक अटेंडेंस जो है मेरा वहाँ पे मार्क हो चुका है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि मार्क हुआ है या नहीं हुआ है। अटेंडेंस जो मार्क हुआ है या नहीं हुआ है उसको मार्क करने के देखने के लिए आप सबसे पहले यहाँ पे जो थ्री डॉट आ रहा है इसमें आप क्लिक करके, और नहीं यहाँ पे नहीं, यहाँ पे आपको सिंपल जो इधर वाला थ्री डॉट जो दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पे जो अटेंडेंस स्टेटस आ रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो अभी देख सकते हो यहाँ पे भी कोई भी अभी अपडेट नहीं किया गया है कि अटेंडेंस है। तो इसके लिए आपको ऊपर में एक और थ्री डॉट मिल रहा है, इस पर क्या करना है आपको क्लिक करना है और इस पर क्लिक करके आपको जो डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन आ रहा है इस पर डेस्कटॉप साइट कर लेना है। और जैसे ही आप डेस्कटॉप साइट करोगे तो इसको थोड़ा सा रिफ्रेश करते हैं हम। तो जैसे ही आप देख सकते हो कि जैसे मैंने थोड़ा सा रिफ्रेश किया है गाइज, तो ये रिफ्रेश करने के बाद से ये जो है लेक्चर जो वन मैंने प्ले किया था उसका अटेंडेंस यहाँ पे मेरे को मार्क मिलेगा, ठीक है। मेरा नेट थोड़ा स्लो है तो मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ। अभी देख सकते हो यहाँ पे कोई अटेंडेंस जो है मार्क किया हुआ नहीं दिख रहा था, लेकिन अभी देखिए देखना स्टार्ट हो गया। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कि सेशन अटेंडेंस वन दिखा रहा है, ठीक है। और टोटल सेशन मेरे को पाँच है जिसमें कि मैंने अभी वन अटेंड किया है, ठीक है। और कंप्लीट करना है इस अटेंडेंस को आपको छः तीस दो हज़ार इक्कीस के पहले, ठीक है ना। तो ये जो बेसिकली जो बात जो नीचे में लिखा है ना कि नॉट नोट में जो लिखा है attendance for respective courses will not be recorded after the last date of the attendance, ये बेसिकली यही कहना चाह रहा है कि जो लास्ट जो डेट यहाँ पे दिखा गया ना कंप्लीटेड का दो हज़ार इक्कीस छः तीस, इसके मतलब यही हुआ कि तीस तारीख छठा महीना दो हज़ार इक्कीस के पहले आपको ये सभी अटेंडेंस को पूरा पूरा देख लेना है, वीडियो को देख करके अपना अटेंडेंस मार्क कर लेना है, तभी आपको Certificate मिलेगा गाइस। इसका मतलब यही है। तो अटेंडेंस कैसे लगाना है आपको लाइव भी यहाँ पे प्रूफ के साथ भी मैंने दिखाया है। और इस तरीके से मैंने अभी एक ही देखे तो मेरे को भी ये नीड है Certificate की, तो मैं भी बेसिकली इस वीडियो को प्ले कर करके चार पाँच दिन में मैं भी इसको कंप्लीट कर लूँगा। और जैसे मैं कंप्लीट कर लूँगा तो मुझे ईमेल पे एक नोटिफिकेशन आएगा कि आपने कोर्स को कंप्लीट कर लिया, आपको Certificate प्रोवाइड कर दिया जाएगा ईमेल के थ्रू। तो आई होप कि गाइज आपको अटेंडेंस कैसे लगाना है सभी चीज़ मैंने यहाँ पे दिखा दिया। अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।